Language, religion and secularisation perspective in humangeography के Syllabus में यह हमारा एक लास्ट टॉपिक बच जाता है। अभी तक हम लोगों ने जितने भी टॉपिक्स डिस्कस किए हैं, जैसे कॉन्सेप्ट ऑफ डिफ्यूजन, हैगरस्ट्रैंड का model, cultural realm, Brooks and Webb की थ्योरी, ह्यूमन रेसेस, इन सभी चीज़ों का इस्तेमाल हमें इस Language, Religion and Secularisation वाले टॉपिक में देखने को मिल जाती है। अब चूंकि जो Language, Religion, एथनिसिटी या Secularisation है, ये सभी कल्चर से रिलेटेड होता है, तो एनीवे जो कल्चर है या Cultural Realm है, ये टॉपिक हमारा इस Language, Religion वाले टॉपिक से डायरेक्टली कनेक्ट हो जाता है। दूसरी चीज़, जब भी Language और Language के जो डायलेक्ट्स वगैरह होते हैं, ये कहीं ना कहीं वहाँ के जो लोकल कल्चर है उसके इम्पैक्ट पे देखने को मिल जाता है। अब दो कल्चर जब आपस में किसी एक एरिया में मिल रहे होंगे तो हमें वहाँ पर मिक्सिंग देखने को मिल जाएगी, और इस मिक्सिंग का कहीं ना कहीं दोनों कल्चर के ऊपर एक इम्पैक्ट हमें देखने को मिल जाता है। ये जो इम्पैक्ट होता है या यहाँ पर जो कंसेप्ट यूज होता है, इसे हम लोग बोलते हैं डिफ्यूजन कंसेप्ट, जिसे हम लोगों ने हैगरस्ट्रैंड के मॉडल से डिस्कस कर रखा हुआ है। सो तीन चीजें यहाँ पर डायरेक्टली देखने को मिल जाती है। एक तो Cultural Realm का टॉपिक हो गया, ब्रुक्स एंड वेब की थ्योरी हो गई, और तीसरा हमें डिफ्यूजन मॉडल। इन तीनों का इस्तेमाल देखते हुए देखने को यहाँ पर हमें मिल रहा है। तो बेसिक्स तो आप लोगों का समझ में आ गया होगा, बेसिक्स क्लियर हो गया होगा कि how we can develop this topic from general to a geographical technical answer. अब यहां पर अगर बात किया जाए Language, Religion and Secularisation के बारे में, तो तीन इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट बनते हैं कल्चर के। किसी भी सोसाइटी के लिए ये एक उसकी आइडेंटिटी बनाती है, कहीं की Language, एथनिसिटी या फिर जो वहां यहाँ की Religion है। जब हम Language या Religion या Secularisation को समझ लेते हैं तो हमें उस कल्चर की या फिर उस सोसाइटी की कल्चर और उसकी जो बेसिक एलिमेंट्स है उसके बारे में हमें जानकारी मिल जाती है। इनफैक्ट अगर आप हिस्ट्री वगैरह में देखेंगे तो जब भी हम हिस्ट्री या किसी भी डायनेस्टी या किसी भी एरिया के बारे में पढ़ते हैं तो वहां पर हम वहां के कल्चर, उसके Religion, उसके जो पहनावा, एथनिसिटी है या वहां जो Language है, इन सब चीज़ों को हम लोग देखते हैं। चाहे वो साउथ इंडिया के द्रविडियन कल्चर हो या फिर संगम लिटरेचर हो या फिर हम मुगल्स वगैरह के टाइम पीरियड में, आर्यन पीरियड में हम लोग सारी चीज़ों को देखते थे। अगर इसके मतलब को समझा जाए तो यहाँ पर प्राइमरली हमें तीन चीज़ें देखने को मिलती है, एक Language है, एक Religion है और एक Secularisation है। Language का मतलब होता है जब भी दो पर्सन या कोई भी कम्युनिटी या फिर कंट्री आपस में कम्युनिकेशन के लिए जिस भी तरीके का इस्तेमाल करती है, तो कम्युनिकेशन का जो तरीका होता है उसी को हम लोग बोल देते हैं Language. सो Language कहीं ना कहीं हमारे मानव इतिहास में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है, कहीं ना कहीं इस ह्यूमन हिस्ट्री को एक अपना शेप प्रोवाइड किया हुआ है। This is allowed for the development of culture, trade and political system. In fact अगर देखेंगे तो हमें इंडस वैली सिविलाइजेशन के दौरान में भी जो मेलुहा हो गया या फिर जो इजराइल का एरिया था, इजिप्ट का एरिया, यहाँ पर भी हमें एक इंटरमिंगलिंग ऑफ द कल्चर या फिर कह सकते हैं कि कल्चर ऑफ इंडस वैली के बारे में हमें पता चलता है कि ये इन एरियाज में भी इसका इंपैक्ट हमें देखने को मिल जाता है, क्योंकि Language के बेसिस पर अल्टीमेटली इन लोगों ने अपना अपना मेंशन किया हुआ है। जैसे हम लोगों ने जो कल्चर हम लोग बेसिकली देखते हैं, language जो देखते हैं या स्क्रिप्ट जो देखते हैं, वो हमें इजिप्शियन सिविलाइजेशन में भी देखने को मिल जाता है। अब जो इजिप्शियन सिविलाइजेशन है उसे तो हम लोगों ने रीड कर लिया है, उसे डेसिफर किया जा चुका है, लेकिन जो इंडस वैली की है उसको हम लोग डेसिफर नहीं किया, इसलिए हमें पता नहीं चल पाता है। दूसरी होती है Religion. Religion एक सेट है जिसमें हम बिलीफ, अब प्रैक्टिसेस और वैल्यूज और ट्रेडिशंस, इनके बारे में हम लोग बात करते हैं। ऑब्वियसली ये जो बिलीव या प्रैक्टिसेस या जो ट्रेडिशंस है ऑब्वियसली वो एक समय के बाद में डेवलप होते हैं, एक समय के बाद में लोगों का विश्वास बढ़ते आता है और फिर अल्टीमेटली वही एक ट्रेडिशन और अल्टीमेटली एक Religion के फॉर्मेट में चीज़ें आ जाती हैं। तो Religion कहीं ना कहीं ह्यूमन हिस्ट्री को अगेन इंपॉर्टेंट रोल देता है और पूरे इतिहास को कहीं ना कहीं जो Religion है यही इम्पैक्ट करता है, ये इन्फ्लुएंस करता है वहाँ के आर्ट फॉर्मेट को। जैसे हम आर्किटेक्ट को देखें या फिर टेम्पल को देखें या फिर बुद्धिस्ट मोनास्ट्रीज वगैरह को देखें तो हर जगह पर हमें Religion का एक इंपैक्ट देखने को मिल जाता है। In fact politics, literature, economics, हर उस जगह पर हमें Religion का इंपैक्ट देखने को मिल जाता है। सिमिलरली टॉपिक है Secularisation. Secularisation का मतलब होता है जहां पर सोसाइटी Religion की चीजों से उतना इंपैक्ट नहीं होती है और कहीं ना कहीं जो इन्फ्लुएंस रहता है वो साइंस, टेक्नोलॉजी या इंडिविजुअलिज्म का होता है, एक डेवलपमेंट का होता है, एक साइंटिफिक इंक्वायरी का होता है, एक लॉजिकल, लॉजिकल साइंस का होता है। तो इस प्रोसेस के थ्रू हम जब चीज़ों को लेकर के जाते हैं तो एक इनलाइटनमेंट का जो फेज होता है, या कह सकते हैं कि जब एक सोसाइटी साइंटिफिक सोसाइटी होती है तो वहां पर प्रैक्टिस जो होती है वो Secularisation की प्रैक्टिस मेनली होती है। अगर हम इसके टाइप्स के बारे में बात करें तो language के तो भाई हजारों लाखों तरीके हैं। इनफैक्ट हजारों language इंडिया में बोली जाती है। सिमिलरली चाइना या फिर साउथ ईस्ट एशिया या फिर आप अफ्रीका, इन सब एरियाज में भी जाएंगे तो हमारे पास में कई तरीके की language होती है जो अलग-अलग लोगों के द्वारा वर्ल्ड में बोली जाती है। हालांकि कुछ language है जो मोस्ट एक्सेप्टेड language है, जैसे मैंडरिन हो गया या इंग्लिश हो गया या स्पेनिश हो गया या फिर फ्रेंच हो गया, तो इन सब एरिया में हमें देखने को मिल जाता है कि ये सब ग्लोबल लैंग्वेजेस है और ये सब एक्सेप्टेड language है for the trade globalisation. Similarly इसी तरीके से Religion के लिए भी है कि कु-, कुछ अपने कॉमन बिलीफ्स हैं, जैसे क्रिश्चियनिटी के बिलीफ हो गए या फिर हिंदुइज्म के बिलीफ हो गए, बुद्धिज्म के बिलीफ हो गए, एटसेट्रा एटसेट्रा। Secularisation का भी सेम इसी तरीके से बिलीफ है। कुछ हैं जो Secularisation है, एनिमिज्म फॉलो करते हैं या फिर कोई भी धर्म नहीं फॉलो करते हैं। ये लोग साइंस बेस्ड होते हैं, टेक्नोलॉजी ड्रिवन मेनली हमें सोसाइटी देखने को मिल जाती है। नॉर्मली जितने भी डेवलप्ड एरियाज हैं वहां पर हमें ऐसा देखने को मिल जाता है, जैसे स्वीडन हो गए, जापान हो गए, इनफैक्ट चाइना में भी कोई Religion नहीं प्रैक्टिस किया जाता है, Secularisation यहां पर भी है। अब यहां पर एग्जांपल्स के फॉर्मेट में अगर देखें तो we have seen, we have several languages. In fact हम लोगों ने डिस्कशन के दौरान में भी कई सारे लैंग्वेजेस वगैरह के बारे में बात कर लिया है, लेकिन यहाँ पर कई सारे इश्यूज भी हमें देखने को मिल जाते हैं language, Religion और Secularisation को लेकर के। अब जैसे मान लेते हैं पहला जो प्रॉब्लम मिलता है वो है कल्चरल अप्रोप्रिएशन को लेकर के। कहीं ना कहीं जो कल्चरल अप्रोप्रिएशन होती है ये language और जो Religion है उसके, उसको एक, एक इंपॉर्टेंट, एक सिग्निफिकेंट इशू के तौर पर हमें देखना, देखने को मिल जाता है।
अब जैसे जहाँ पर भी कल्चर आपस में मिक्स होता है, कहीं पर ऐसे बाउंड्री नहीं होती है, वहाँ पर हमें इंटरमिक्सिंग देखने को मिल जाती है। तो जो यूज ऑफ Language है या रिलीजियस प्रैक्टिसेस है outside their original cultural context, इसे एक डिसरिस्पेक्ट के तौर पर देखा जाता है और कहीं ना कहीं इस, ये अल्टीमेटली मिसअंडरस्टैंडिंग और मिसरिप्रेजेंटेशन के थ्रू अल्टीमेटली चला जाता है। इसके अलावा हमें कई तरीके के कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिल जाते हैं जो Religion वाइज होते हैं या Language को लेकर के होते हैं। Language को लेकर के कई लोग अपनी स्टेटहुड का डिमांड करते हैं, डोमिनेशन एटसेट्रा एटसेट्रा, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिल जाती हैं। इसी तरीके से मार्जिनलाइजेशन का केस है कि जो कम्युनिटी अल्टीमेटली, अ, इंडेंजर्ड हो गई है, कम हो गई है, उनके जो Language है उसको थ्रेट है, तो उसको भी प्रोटेक्ट करने के लिए they are, uh, you can say कि वो एजिटेट करते रहते हैं, कहीं ना कहीं वो भी जो है धरने पे बैठ जाते हैं, तो उनको प्रोटेक्ट करना भी ज़रूरी होता है। लेकिन अल्टीमेटली ये की इशू बन जाता है। अब क्या स्ट्रैटेजी हो सकती है? स्ट्रैटेजी के नाम पर तो खैर आप बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हैं, जैसे, अ, मल्टीकल्चरलिज्म हो गई या इंटरफेथ डायलॉग हो गया, एजुकेशन एंड अवेयरनेस होगा, साइंटिफिक डेवलपमेंट हो गई, कोडिफिकेशन हो गई, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो ये सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं whenever you are writing answer about Language, Religion and Secularisation. छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं लेकिन इस पर भी क्वेश्चन बन जाते हैं। अब जैसे एक सवाल आया हुआ था 2019 का एक क्वेश्चन है कि Language originate at a particular place and diffuse to other location. देखिए यहाँ पर डिफ्यूजन कंसेप्ट आ गया है कि diffuse to other location through the migration of its speaker. Examine this statement in the context of Language hotspot and endangered Language hotspot. इस क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करेंगे जो हम लोग 8 बजे वाली क्लास करते हैं, वहां पर जितने भी क्वेश्चन हैं उसको हम लोग, अ, डिस्कस करते हैं, उसके Model Answers भी होते हैं। You can also take the membership, YouTube membership आप लेकर के अल्टीमेटली जो पीडीएफ मटेरियल्स हैं, वीडियोज हैं और जो Model Answers to the pastyearquestions हैं, इनको आप एक्सेस भी कर सकते हैं। Take the short note, membership and, uh, enjoy the, uh, uh, benefits. अब इसके अलावा एक और टॉपिक है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को लेकर के। अब देखिए ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स पर जो कहानी है या फिर इस पे जितने भी कंटेंट है वो तो वही जनरल कंटेंट है, लेकिन इसमें जो क्वेश्चंस आए हैं इस क्वेश्चन से हमें इस टॉपिक के बारे में जानकारी मिलती है कि आखिर किस तरीके के क्वेश्चन पूछे आ रहे हैं, अकॉर्डिंगली हम किस तरीके की यहाँ पर प्रिपरेशन कर सकते हैं। अब जैसे सिंपल क्वेश्चन भी है कि आप ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के मेथड को बताइए। फिर इसी तरीके से कॉम्प्लेक्स भी क्वेश्चन हुए हैं, जैसे 2020 में क्वेश्चन है write an essay on gender equity and equality in India in the context of balanced human development. Similarly 2023 का भी क्वेश्चन है 2023 का कि what is the relation between gender equity and human development, provide a list of commonly used gender related indices. तो ये सब क्वेश्चंस है जिसको हम लोग अगेन डिस्कस करेंगे अपने 8 बजे वाली क्लास में। हम लोगों का ये टॉपिक पूरा कंप्लीट हो जाता है।